तू फल की चिंता ना कर, बस मेहनत करता जा। अक्सर ये बात कही जाती है और इस वक्त Rinku Singh के लिए ये बात सबसे सटीक बैठ रही है। दरअसल Rinku Singh के, Rinku Singh के लिए बात इसलिए सटीक बैठ रही है क्योंकि यार IPL में जो उनको पैसा मिलता है ना वो पचपन लाख रुपए है, लेकिन ऐसे बहुत कम खिलाड़ी होते हैं जिनके पास IPL से ज़्यादा पैसा उन्हें उनका देश दे रहा होता है। और इस वक्त BCCI ने जो एनुअल कॉन्ट्रैक्ट की लिस्ट जाहिर की है उसमें Rinku Singh के लिए बड़ी खुशखबरी, क्योंकि वो कैटेगरी सी के अंदर आ गए, जिसका मतलब ये कि उनकी एनुअल सैलरी अब कितनी हो गई है, एक करोड़ रुपए। जो BCCI का एनुअल कॉन्ट्रैक्ट होता है उसके अंदर चार कैटेगरी होती है। ए प्लस की कैटेगरी होती है, ए की कैटेगरी होती है, फिर बी और फिर सी। जो ए प्लस की कैटेगरी होती है उसमें जो अमाउंट होता है वो सात करोड़ रुपए होता है। उसके बाद कैटेगरी ए जब आ जाती है उसमें पांच करोड़ रुपए मिलते हैं आपको एनुअली। उसके बाद फिर तीन करोड़ और फिर एक करोड़ जो सी कैटेगरी जिसके अंदर रिंकू आए हैं। भाई सवाल इसलिए उठे थे क्योंकि Rinku Singh वो खिलाड़ी जिसने एक ओवर में पांच छक्के लगाए थे IPL के अंदर। मैं पहले सिर्फ IPL की बात कर रहा हूं और कहीं की बात नहीं कर रहा। IPL के अंदर पांच छक्के लगाए, किसको लगाए थे याद कीजिए, यश दयाल को। जीटी वर्सेस केकेआर का मैच था, यश दयाल। और सबसे इंपॉर्टेंट उन पांच छक्कों की बात यह थी कि वो चाहिए ही आपको पांच छक्के थे, उससे कम में काम नहीं चलने वाला था। तो ऐसे में उस छक्के की वैल्यू थोड़ी ज्यादा हो जाती है। अब जिस खिलाड़ी को पड़े उसको IPL में मिले पांच करोड़, जिस खिलाड़ी ने मारे उसको पचपन लाख। तो ऐसे में सवाल उठने लग गया था कि यार ये तो जाती है, चलिए छोड़ दीजिए IPL. IPL के बाद आयरलैंड खेले, वहां पर ताबड़तोड़ बरसात की, फिर ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम को उन्होंने कायदे से कूटा। उसके बाद तो सबने पूछ लिया यार डिजर्व करते हैं दोस्त, थोड़ा ज्यादा मिलना चाहिए इनको, ये लाखों वाले खिलाड़ी नहीं है, ये आपको करोड़ों वाला खिलाड़ी लाखों में मिल गया है। तो ऐसे में हुआ कि जो बातचीत होनी शुरू हुई और अब जब BCCI ने कॉन्ट्रैक्ट की लिस्ट जाहिर की तो उससे क्लियर हो गया कि रिंकू भी करोड़पति हैं, करोड़ों वाले खिलाड़ी हैं। दरअसल इस कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में और भी खिलाड़ियों की बात हो रही थी, जैसे Shreyas Iyer, Ishan Kishan, but they are earning a very good amount from IPL. आप हार्दिक पांड्या देखिए, पाँच करोड़ वाले एक तो ए ग्रेड में आ गए हैं वो, ऊपर से एमआई ने अच्छा खासा पैसा दे दिया है। फिर Ishan Kishan की बात करूँ तो सोलह करोड़ वाले खिलाड़ी हैं, ग्रेड से हटे हैं, कोई बात नहीं, बट Rinku Singh उनके लिए मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। ज़्यादा खुश इसलिए ना यार, आ, ये खिलाड़ी डिजर्व करता था, ये खिलाड़ी इससे भी ज़्यादा डिजर्व करता है। इवन अगर हम IPL की बात करें तो IPL में भी ये लाखों वाला खिलाड़ी नहीं है। अभी तो आप आ, कहते हैं ना कि शुरुआत है, आगे आगे देखिए होता है क्या। मैं ऑनेस्टली ये सोच रहा था जब ऑक्शन हो रहा था कि अगर Rinku Singh इस ऑक्शन में आते, इतनी पिटाई करने के बाद हर जगह के बॉलर की, दोस्त ये, ये नहीं जाता करोड़ों से कम में खिलाड़ी। हर कोई चाहता है इस खिलाड़ी को अपनी टीम में लेना, एक प्रोमिनेंट फिनिशर जिसकी रिक्वायरमेंट हर किसी को होती है। ऐसे में आ, ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या kkr इनको रिटेन करके वो चार करोड़ वाले स्लैब में रिटेन करेगा या फिर किसी और तरीके से ये जो अर्निंग स्लैब है इनका ऊपर जाएगा। बहरहाल फिलहाल तो खुशी ये है कि Rinku Singh उन खिलाड़ियों में शामिल हो जाएंगे जो IPL से ज्यादा, लीग Cricket से ज्यादा पैसा अपने इंटरनेशनल Cricket से कमाते हैं, अपनी देश के लिए, देश की जो टीम है उससे खेलते हुए कमाते हैं। यानी वाकई में खुशी की बात है। आपको Rinku Singh के कॉन्ट्रैक्ट में शामिल होने की कितनी खुशी है मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें। जो आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाएं।